नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारी चैनल बोल्ड स्काई में खराब लाइस्टाइल और गलत खाने पीने की आदत के चलते बहुत से लोगों को पेट से जुड़ी बिमारिया हो सकती है ये बहले ही आम हो लेकिन कई मामलों में ये जादा परिशानी कर सकता है गर्म चीजे या तला भुना फूड जादा खाने से भी गैस के समस्या हो जाती है इसलिए गैस और पेट की बिमारियों से बचाव के लिए खान पान में बदलाव जरूरी है आईए आपको बताते हैं कि गैस्ट्रिक की समस्या से परिशान लोगों को किन चीजों का सेवन करना चाहिए केला केला एक ऐसा फल है जो शरीर के लिए बहुत ही हल्दी होता है इसमें कैल्शियम और आइरन पाया जाता है केला खाने से पेट में गैस नहीं बनती ये पेट की लाइनिंग पर म्यूकस पैदा करता है जिससे पीएच लेवल कम हो जाता है केले में मौझूद फाइबर एसेडिटी को कंट्रोल करने में हिल्प करता है खीरा खीरा खाने से पेट ठंडा रहता है, इसमें पानी की भरपूर मात्रा होती है, जो शरीर को हाइड्रेट रखता है खीरा खाने से गर्मी में dehydration की समस्या भी नहीं होती, इसे खाने से acid reflux कम हो जाता है और acidity वा गैस की समस्या नहीं होती दूद पीने से हड़ियों तो मजबूत होती ही है, साथ ही पेट की विमारियों से भी दूर रखता है सुबह सुबह एक गलास ठंडा दूप पीने से पेट में जलन नहीं होती ये भूक को भी कंट्रोल करता है इससे acidity और gastric की समस्या भी नहीं होती नादिल पानी जिन लोगों को सुबह सुबह चाय या कॉफी पीने से पेट फूल जाता है और गैस के समस्या होने लगती है सेवन से पेट भरा लगता है और गैस बनने की समस्या नहीं होती तरबूज में भी केले की तरह बहुत अधिक मात्रा में फाइबर होता है जो भोजन को पचाने में काफी उप्योगी साबित होता है खाना सही से पचने पर पेट में गैस नहीं बनती अगर आप गैस्ट्रिक क समस्या परिशान है तो तरबूज का सेवन जरूर करें तो दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद जरूर आई होगी हमें कमेंट करके ज़ूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें